Hello साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं आपका भाई एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं toppers tak you tube channel पर। और आज हम स्टार्ट करेंगे जहां से एंड किया था वहीं से, ठीक है मेरे भाई। देखो Exercise 3.2 आपका चल रहा है, क्वेश्चन नंबर 4 तक आपके हो गए थे। आज स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 5 से और ऐसा प्रयास करेंगे कि ज़्यादा क्वेश्चन हो पाएँ आज, ठीक है। तो देखो गर्मी बहुत है, इसलिए क्वेश्चन जो थोड़े थोड़े आपको प्रोवाइड करा पाता हूँ। देखो मेरे भाई क्वेश्चन इस Exercise 3.2 तक हो गया था, आज क्लास नंबर 3 है इस एक्सरसाइज का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे और क्वेश्चन देखो सभी आसान आसान से क्वेश्चन है, बहुत ईजी वे में मैं आपको बताऊंगा। आप चाहे हिंदी माध्यम के स्टूडेंट, चाहे आप सीबीएसई मतलब आईसीएसई किसी भी मतलब जिसमें आपका NCERT बुक लगती है, ठीक है। तो देखना मेरे भाई, वो जो इंग्लिश में क्वेश्चन है ना वो आपको स्क्रीन पर दिखेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो हिंदी वाले क्वेश्चन है मैं बोर्ड पर लिख दे रहा हूँ और इंग्लिश वाले क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिखेंगे। देखो क्योंकि एज इट इज़ क्वेश्चन ही रहते हैं, क्योंकि हिंदी में लिखा रहता है हिंदी में और इंग्लिश में इंग्लिश में लिखा रहता है, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करते रहें, जिससे कि जब और अधिक बच्चे जुड़ पाएंगे तो हम पढ़ाई में एक और मज़ा आ पाएगा, ठीक है। और आने वाले समय में मैं आपको लाइव स्ट्रीमिंग प्रोवाइड कराऊंगा। लाइव स्ट्रीमिंग में सही रहता है कि आप लाइव हमसे देख पाते हैं, मैं आपके चैट भी पढ़ पाऊँगा, ठीक है। देखना मेरे भाई क्वेश्चन नंबर 5 है क्या आपका, क्वेश्चन नंबर 5 लिखते हैं। देखना क्वेश्चन नंबर 5 क्या है ना, क्वेश्चन नंबर 5 क्या है कि एक आपको दो मैट्रिक्स दी गई है, ठीक है। देखना क्वेश्चन क्या है, यदि ए इज इक्वल्स टू एक मैट्रिक्स आपको दिया गया है, देखते हैं कौन सा मैट्रिक्स है वो, two by three one, two by three one, five by three, क्या यही है, two by three one, five by three, एक बटे दो, दो बटे तीन, चार बटे तीन, ठीक है। क्या दिया गया, एक बटे तीन, one by three, two by three और फोर बाई थ्री, ये दिया गया। थोड़ा सा इसको और बड़ा करते हैं, देखना दोस्तों आगे क्या है, seven by three, seven by three, इसके बाद आपका है टू, टू बाई थ्री। देखो डाटे अगर गलत हो जाएंगे ना, जैसे जो टर्म दिए गए हैं अगर वो गलत हो जाएंगे कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन तो सही सॉल्व होगा ना, है कि नहीं। तो सेवन बाई थ्री, टू और टू बाई थ्री हो गया। आगे का आ गया है एंड, ठीक है, तथा बी मैट्रिक्स एक आपको दी गई है, वो मैट्रिक्स है मेरे भाई क्या है, two by five, two by five, two by five, three by five. देखो यही क्वेश्चन अगर मैं लिख लेता हूँ तो टाइम ज़्यादा नहीं लगता, लेकिन ये क्वेश्चन आपको मैं लिख रहा हूँ आज, ठीक है। 1 ये क्वेश्चन है, इसके बाद one by five, two by five और फोर बाई फाइव, ठीक है। One by five, two by five और फोर बाई फाइव, ये हो गया आपका। इसके बाद क्या है, सेवन सिक्स टू, ठीक है, seven by five, six by five और टू बाई फाइव। एक बार आप इस क्वेश्चन को चेक कर लें, ठीक है, एक बार मैं भी चेक करता हूँ। 2 हो गया, 3 हो गया, वन बाई फाइव में, ठीक है, one two four, one two four by five में, ठीक है, सेवन सिक्स टू, सेवन हो गया, सिक्स हो गया, टू हो गया, ठीक है मेरे भाई। कहा गया है तो तो थ्री ए माइनस का फाइव बी परिकलित कीजिए, ठीक है। ये हिंदी में है, शुद्ध हिंदी लिखा होता है NCERT में, परिकलित कीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये क्वेश्चन हो गया आपका मेरे भाई। इसमें करना क्या है कि ए में पहले तीन से मल्टीप्लाई कराना है, फिर माइनस का सिंबल लगाना है, फिर बी मैट्रिक्स में फाइव से मल्टीप्लाई कराना है, फिर आपको दोनों को माइनस कर देना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आसान आसान से क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत लेना ही नहीं आपको, ठीक है। देखो बहुत आसानी से समझते हैं क्या कहा गया है, थ्री ए माइनस का फाइव बी, यही क्वेश्चन कहा गया है जी बिल्कुल। देखना मेरे भाई, थ्री आप ऐसे ही लिख लें, थ्री ए मैट्रिक्स पे लिखते हैं, ए मैट्रिक्स आपका है two by three, one, five by three, one by three, two by three, four by three, seven by three, two और टू बाई थ्री। दिक्कत तो लेना ही नहीं है, ठीक है। माइनस का सिंबल लगाना है, फाइव लिख लेना है, बी मैट्रिक्स आपको लिखना है, देखो two by five, three by five, one, ठीक है, वन लिख लेना, ठीक है, one by five, two by five और फोर बाई फाइव ये लिखना है, seven by five, six by five और टू बाई फाइव, चीज़ें यही हैं, ठीक है। देखना दोस्तों ये कहा गया अब मल्टीप्लाई करो, थ्री का अंदर मल्टीप्लाई करो, फोर का अंदर मल्टीप्लाई करो। मेरे भाई बताना, मैंने आपसे कहा था कि जब मल्टीप्लाई किसी कांस्टेंट का किसी मैट्रिक्स में होता है तो सारे एलिमेंट में होता है, समझ पाए बात आप? मैंने फर्स्ट लेक्चर में ही ये चीज़ मतलब कंप्लीट कर दिया था कि सारे मतलब एलिमेंट में होगा। देखो कैसे होगा, देखना समझना कि अगर हम टू का मल्टीप्लाई टू बाई थ्री में करते हैं, देखो एक एक समझ लेना और क्वेश्चंस हो जाएंगे। देखो थ्री है, थ्री मल्टीप्लाई कराएंगे टू बाई थ्री में, टू बाई थ्री में, तो देखना मेरे भाई थ्री से थ्री तो कैंसिल ही हो जाएगा ना, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा ना, हम अभी इसी एलिमेंट का बात कर रहे हैं। थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, आपका केवल और केवल बचेगा क्या, टू बचेगा, क्या बचेगा, टू बचेगा, टू लिख लिया हमने। देखो थ्री का मल्टीप्लाई वन तो इस तरह से होगा, थ्री इंटू में वन तो क्या हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, वन ही होगा, ठीक है मेरे भाई, तो थ्री हम लिख लेते हैं, थोड़ा शॉर्ट में चलते हैं, ठीक है। देखो three into five by three तो क्या हो जाएगा आपका, फाइव ही हो जाएगा, आपको भी पता है पहले ही कैसे था, जैसे पहले किया था उसी तरह से three into five by three, तो देखो मेरे भाई थ्री से थ्री कैंसिल बचा क्या आपका फाइव, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इसी तरह से थ्री से थ्री ये भी कट जाएगा, केवल और केवल बचेगा वन, यहाँ पर बचेगा आपका टू, यहाँ पर आपका बचेगा फोर, यहाँ पर आपका बच जाएगा सेवन, यहाँ पर बचेगा देखना थ्री है टू है, तो यहाँ पर क्या था कि सेवन, तो थ्री इंटू में सेवन बाई थ्री, तो थ्री से थ्री कट गया, केवल केवल क्या बचा आपका सेवन बचा, तो यहाँ पर हमने सेवन लिख लिया, ठीक है मेरे भाई। तो देखना थ्री है यहाँ पर टू है, तो मल्टीप्लाई कराएंगे थ्री इंटू में टू, क्या हो जाएगा आपका थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे मेरे भाई सिक्स लिखेंगे, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ भी देखना कि थ्री मल्टीप्लाई में टू बाई थ्री है, तो थ्री से थ्री कैंसिल होगा, आपका केवल और क्या बचेगा दो बचेगा, तो यहाँ पर हम क्या लिख लेंगे दो लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सेम प्रोसेस इस मैट्रिक्स में भी वही करना है। देखना इस मैट्रिक्स में करना क्या, ये फाइव से ये फाइव कैंसिल होगा, बचेगा केवल और केवल आपका दो। यहाँ से ये फाइव कैंसिल होगा, ऊपर वाला बचेगा तीन। देखो यहाँ पर वन है तो फाइव मल्टीप्लाई वन कितना हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, तो पाँच आ जाएगा। ये आपको दिख भी रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा, मैं बोल रहा हूँ उसको लिखना, ठीक है, क्योंकि शायद किनारे ला, लास्ट में थोड़ा सा साइड में कट रहा हो, ठीक है। फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, केवल और केवल ऊपर वाला वन बचेगा, वन आपका बच गया। फाइव से यहाँ भी फाइव कैंसिल, टू बचेगा आपका, ठीक है। यहाँ फोर बचेगा, यहाँ सेवन बचेगा, यहाँ सिक्स बचेगा, यहाँ पर टू बचेगा, ये आपका हो गया, ठीक है जी। अब क्या करेंगे, अब माइनस कर देंगे, मेरी फाइनल मैट्रिक्स तो आ गई, ठीक है। अब माइनस करते हैं मेरे भाई, देखना जब माइनस करेंगे, जब माइनस करेंगे तो देखा क्या आएगा कि दो में से जब दो जाएगा तो जीरो आ जाएगा, बात समझ पाए। थ्री में से जब थ्री जाएगा तो जीरो आएगा, फाइव में से जब फाइव जाएगा तो भी जीरो आ जाएगा, ठीक है। देखो सारे एलिमेंट बराबर बराबर हैं और घटा रहे हैं तो यहाँ भी जीरो होगा, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो ही होगा, यहाँ भी और यहाँ भी, क्योंकि देखना इसके एलिमेंट मतलब ए मैट्रिक्स जो आपका था वो, वो मतलब मल्टीप्लाई कराने के बाद थ्री ए मैट्रिक्स वो भी सेम ही है, माइनस का फाइव बी मैट्रिक्स भी सेम ही है, तो दोनों को जब माइनस करेंगे क्या आ गया, जीरो, ठीक है। क्या पता आप देखो ये आपका आंसर होगा, ठीक है। देखना दोस्तों क्वेश्चन नंबर क्या है आपका, सिक्स है क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर क्या है आपका, सिक्स है मेरे भाई। क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा गया सरल कीजिए, ठीक है। क्या करना है, सरल कीजिए लिखा गया है। इसके बाद आपको दिया गया तो कॉस थीटा, अंदर क्या है आपका मैट्रिक्स एक दिया गया है cos theta sine theta minus का साइन थीटा, यहाँ पर कॉस थीटा, ये आपका मैट्रिक्स है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आपको दिया गया प्लस का, प्लस का दिया गया साइन थीटा, ठीक है। अगर साइन थीटा दिया गया है, ठीक है मेरे भाई, तो क्या है, साइन थीटा है माइनस का कॉस थीटा है, यहाँ पर कॉस थीटा है, यहाँ पर साइन थीटा है, ठीक है, ये चीज़ें हो गई। इसी को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है मेरे भाई, ठीक है। सॉल्व कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले क्या करते हैं हम, जो आपकी कांस्टेंट चीज़ है, ठीक है, मैट्रिक्स के बाहर जो चीज़ है उसको अंदर क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कराएंगे, ये आपको पहले ही पता है, ठीक है। कैसे देखो, यहाँ पर जब कॉस थीटा है अंदर सारे एलिमेंट में होगा, जैसे प्रीवियस वीडियो में मतलब प्रीवियस क्वेश्चन में हमने किया था, ठीक है। तो कॉस थीटा कॉस थीटा क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा, क्योंकि दो है मल्टीप्लाई में स्क्वायर। यहाँ पर क्या होगा मेरे भाई, यहाँ पर आपका हो जाएगा cos theta cos theta into में साइन थीटा, ठीक है, यहाँ भी हो गया। यहाँ पर क्या होगा देखना, यहाँ पर आपका होगा माइनस का साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा, यही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ये चीज़ें हो जाएंगी। यहाँ पर हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस का साइन थीटा कॉस थीटा, यहाँ पर हो जाएगा sine theta cos theta plus का, और यहाँ पर आपका हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ये हो गया मेरे भाई, ठीक है। अब क्या करना है आपको, अब जोड़ लेना है, ठीक है। क्या करना है, जोड़ लेना है। देखो कैसे, कैसे जोड़ेंगे देखना मेरे भाई, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का sine square theta, cos square theta plus का साइन स्क्वायर थीटा, चलो लिख लेते हैं, ठीक है। कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का साइन स्क्वायर थीटा यहाँ हो गया, ये वाला मल्टी देखो ये जुड़ेगा इसके साथ, जो जिस प्लेस पे रहता है वहीं जुड़ता है, ठीक है। जैसे कॉस मतलब ए वन वन यहाँ था तो ए वन वन की प्लेस से ही जुड़ेगा, उसी के एलिमेंट से ही जुड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कॉस थीटा साइन थीटा तो क्या हो जाएगा, देखो कॉस थीटा साइन थीटा, फिर माइनस का क्योंकि plus minus minus sine theta into में कॉस थीटा, ये बात क्लियर है। यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर क्या है माइनस का साइन थीटा कॉस थीटा, फिर प्लस का दिया गया साइन थीटा कॉस थीटा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आना cos square theta plus sine square theta, तो कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का साइन स्क्वायर थीटा, ये हो गया आपका। देखो मेरे भाई आंसर इसका आ गया, देखना ये इंटू में ही तो है, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ कॉस थीटा इंटू में साइन थीटा, चाहे आप एक गुणे दो लिखें या दो गुणे एक लिखें, बात तो सेम ही है। तो यहाँ पर देखो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस, ये कैंसिल हो गया। Sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है, तो वन हो गया, यहाँ जीरो हो गया, यहाँ जीरो हो गया, यहाँ भी वही चीज़ वन। तो मेरे भाई यही आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान था, था तो इसको आप नोट डाउन करें। दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं। देखना दोस्तों क्वेश्चन नंबर कौन सा है आपका, क्वेश्चन नंबर है सेवन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन में दो पार्ट हैं, दोनों को सॉल्व करते हैं। देखो क्या कह रहा है कि x तथा y ज्ञात कीजिए, ठीक है, x तथा y ज्ञात कीजिए। इसका मतलब क्या है कि find the value of x and y, ठीक है, x तथा y ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखो इसमें फर्स्ट दिया गया है पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन इसमें है, पहला क्वेश्चन इसमें है x plus y, x plus y is equals to क्या एक मैट्रिक्स दिया गया है, कौन सा मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स है आपका seven zero two five, seven zero two five, ठीक है, यही है सेवन जीरो टू फाइव तथा x माइनस वाई एंड एक मैट्रिक्स दिया गया है x माइनस का y, x minus y equal कितना दिया गया है मेरे भाई, three zero zero three, three zero zero three, ये आपका मैट्रिक्स हो गया, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन तो ये हो गया। देखो पहला ही क्वेश्चन पहले सॉल्व कर लेते हैं, फिर दूसरे पे जाते हैं, ठीक है। कहता है कि x तथा y का मान ज्ञात करो। देखो मेरे भाई x y कैसे ज्ञात होगा, जब हम ये प्लस है, ये क्या है माइनस है, अगर हम जोड़ देते हैं तो y कैंसिल हो जाएगा, वहाँ से हमको x की वैल्यू ज्ञात हुई। कैसे देखो, अगर हम क्या करते हैं इन दोनों इक्वेशन को x प्लस वाई और यहाँ पर क्या है मेरे भाई x माइनस का y, इनको हम क्या कर दें जोड़ दें, क्या कर दें ऐड कर दें, ठीक है, ऐड कर दें तो काम बनेगा। कैसे, तो इक्वल किधर यहाँ पर ये लिख लो, जब हम जोड़ रहे हैं तो सेवन ज़ीरो टू फाइव और प्लस का सिंबल भी यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है, थ्री जीरो जीरो थ्री, दोनों मैट्रिक्स को हम इधर जोड़ रहे हैं तो इधर भी जोड़ेंगे, बात क्लियर है। देखो x प्लस वाई मतलब प्लस माइनस वाई से कैंसिल हो गया, क्या बच गया यहाँ पर, यहाँ पर दो एक्स बचा, यहाँ पर क्या बचा दो एक्स बचा, तो इधर भी जोड़ेंगे तो कितना आएगा मैट्रिक्स में सेवन थ्री टेन हो जाएगा, जीरो का जीरो ही रहेगा, टू हो जाएगा, Seven three ten zero, two plus का जीरो जीरो और फाइव थ्री एट हो गया आपका, ठीक है। अगर हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है तो ये इसके नीचे आएगा, कितना हो जाएगा वन बाई टू, इसी तरह से तो होगा टेन जीरो टू एट, यही होगा। जब हमें x की वैल्यू फाइंड करेंगे, टोटल x की वैल्यू जब फाइंड करेंगे, देखो टेन बाई टू ये हो जाएगा क्योंकि सारे एलिमेंट में होगा। ये देखो वन बाई मतलब zero by two, zero by two तो जीरो ही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। टू बाई टू हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा एट बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो कितना आपका आंसर आएगा पाँच जीरो एक चार। ये मेरे भाई आपका x की वैल्यू अभी आई, ठीक है, x की वैल्यू आई। अभी हमको y की भी वैल्यू फाइंड करनी है। देखो y की वैल्यू अगर फाइंड करनी है तो चाहे आप इसमें रख दें चाहे आप इसमें रख दें, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलो हम पहले में रखते हैं कितना x की वैल्यू ये आई, ये फाइव जीरो वन फोर। इसके बाद क्या है y है तो प्लस का y लिख देंगे क्योंकि हमको y की ही वैल्यू फाइंड करनी है। यहाँ पर है सेवन ज़ीरो टू फाइव, ठीक है। अब हमें y की वैल्यू निकालने के लिए ये मैट्रिक्स उधर लेके जाना पड़ेगा इक्वल के लिए उधर, तो इधर पॉजिटिव का तो उधर नेगेटिव का हो जाएगा, टू फाइव तो इधर रहेगा ही, लेकिन ये जो मैट्रिक्स है उधर लेकर जाएंगे तो नेगेटिव का हो जाएगा, तो फाइव जीरो वन फोर यही होगा। तो यहाँ पर देखना कि सात में से पाँच जाएगा दो आ जाएगा, जीरो यहाँ पर क्या है जीरो, जीरो में से जीरो कोई दिक्कत नहीं, जीरो, दो में से एक जाएगा तो एक आएगा, पाँच में से चार जाएगा तो एक आएगा। ये आपकी मेरे भाई होगी y। तो x मैट्रिक्स ये है, y मैट्रिक्स ये है। तो पहला क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया मेरे भाई, ठीक है। अब इसमें क्या है, एक क्वेश्चन और है, एक क्वेश्चन और है, उसको भी देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप पहले नोट डाउन करें, दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं। देखना दोस्तों सेवन का सेकंड पार्ट, ठीक है, सेवन का सेकंड पार्ट देखना। ये क्वेश्चन है किसमें, इसमें भी एक्स और वाई का भी वैल्यू ही फाइंड करना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखना यहाँ पर क्या है टू एक्स प्लस का थ्री वाई, यहाँ पर है थ्री एक्स प्लस का टू वाई। तो देखो कैसे एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। देखो पहले क्या करेंगे कि जो क्या तो एक्स कटेगा या तो वाई कटेगा, दोनों में से कोई एक कैंसिल होगा तभी हमको क्या होगा एक्स वाई की वैल्यू फाइंड कर पाएंगे, ठीक है। कैसे देखो यहाँ पर आपका क्या है टू एक्स प्लस का three y, two x plus का थ्री वाई यहाँ पर है, इक्वल में क्या दे दिया गया ये मैट्रिक्स है क्या टू थ्री फोर जीरो ये मैट्रिक्स है, ठीक है। इसके बाद है थ्री एक्स प्लस का टू वाई ये मैट्रिक्स है, यहाँ पर आपको दे दिया गया है टू माइनस का टू माइनस का वन और फाइव। एक बार मैं डाटा मिला लेता हूँ कि यही है टू माइनस का टू माइनस का वन फाइव, ठीक है। अब देखो मेरे भाई या तो यक्स कटे या तो वाई वाला टर्म कटे तभी कुछ काम बनेगा, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में जब कट नहीं रहा है तो ऐसे कंडीशन में जो एक्स का कॉफिशियंट है ना यहाँ पर थ्री, यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई करा दो, यहाँ पर जो एक्स का कॉफिशियंट है टू, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करा दो। जब हम इक्वल के इधर मल्टीप्लाई करा रहे हैं तो मैट्रिक्स में भी तो मल्टीप्लाई होगा, बताओ। मैट्रिक्स में जब मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर थ्री से ही मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अगर आप ये चीज़ कर पाएंगे तो बहुत अच्छा है, ठीक है। अब क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस का थ्री थ्री जा नाइन वाई। यहाँ पर क्या होगा, थ्री टू जा सिक्स एक्स प्लस का फोर वाई, इतनी चीज़ें हो गई। अब देखो यहाँ पर मैट्रिक्स क्या बनेगा आपका, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री इंटू में जीरो जीरो। यहाँ पर कैसी मैट्रिक्स आपकी बन गई, यहाँ पर मैट्रिक्स आपकी आएगी टू टू जा फोर, माइनस का फोर, माइनस का टू, दो पंजे दस, टेन आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे देखो मेरे भाई, करना क्या है, यहाँ पर देखो अब, अब x की वैल्यू सेम हो गई, ठीक है। तो हम जब माइनस कर देंगे तो x कैंसिल हो जाएगा, x तो कैंसिल हो जाएगा, और नाइन में से देखो अब ये वाला काम खत्म, लेकिन माइनस कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर अब ये माइनस का सिंबल लिया जाएगा, तो नौ में से चार जाए कितना आ जाएगा, पाँच वाई आ जाएगा। तो हमने क्या किया मेरे भाई, सब्ट्रैक्ट किया, ठीक है, माइनस किया, तो यहाँ पर भी वही होगा, माइनस होगा, तो छः में से चार जाए कितना हो जाएगा, दो आ जाएगा। नौ में से माइनस का चार जाएगा, ठीक है, तो माइनस माइनस प्लस और नौ चार तेरह, तो थर्टीन हो गया। बारह है, बारह में से माइनस का दो का घटेगा तो दो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बारह दो चौदह, तो फोर्टीन आ जाएगा। यहाँ पर क्या है, जीरो माइनस का टेन, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा माइनस का टेन, ठीक है, ये हो गया। Y की वैल्यू जब आप फाइंड करेंगे तो इधर फाइव वाई है, ये नीचे डिवाइड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा दो बटे में पाँच, तेरह बटे में पाँच, चौदह बटे में पाँच, माइनस का टेन बाई फाइव कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी मेरे भाई हो गई y की वैल्यू। अब क्या करना है आपको, x की वैल्यू फाइंड करनी है। जब आपको x की वैल्यू फाइंड करनी है तो चाहे आप समीकरण नंबर एक में रखें या इस वाले में रखें या दो आपने जो नया समीकरण बनाया था उसमें रखें, ठीक है। तो हम पहले समीकरण में रखते हैं, बहुत ही इजी वे में सॉल्व हो जाएगा। क्या है, टू एक्स प्लस का थ्री वाई प्लस का थ्री वाई इक्वल के इधर है मेरे भाई टू थ्री फोर जीरो, ठीक है, यही है आपका। करना क्या है, हमको y की वैल्यू फाइंड पता चल गई। देखो ये y की वैल्यू है आपकी, ठीक है, ये y की वैल्यू है, तो ठीक है टू एक्स अभी ऐसे रहने दो, प्लस का थ्री है, थ्री ऐसे रहने दो, y की वैल्यू टू बाई फाइव है, थर्टीन बाई फाइव है, फोर्टीन बाई फाइव है और माइनस का दो है, कोई दिक्कत नहीं। इधर जो टोटल मैट्रिक्स कितना है, टू थ्री फोर जीरो ये है, ठीक है। मल्टीप्लाई कराओ अंदर, तो देखो टू एक्स तो इधर ही रहेगा अभी, प्लस का थ्री अभी रहने दो इधर ही, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कराएंगे थ्री इंटू में टू बाई फाइव, तो कितना हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स बाई फाइव, इसी तरह से सभी होगा, तो सिक्स बाई फाइव हो गया। यहाँ पर तेरह तिया उनतालीस, तो थर्टी नाइन बाई फाइव हो जाएगा, चौदह दो चौदह तिया बयालीस, तो फोर्टी टू बाई फाइव हो जाएगा, और थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का छः, इक्वल के इधर आएगा मेरे भाई टू थ्री फोर जीरो, ये होगा। अब क्या करेंगे देखो, यहाँ पर टू एक्स अभी इधर ही रहने दो, इधर ये मैट्रिक्स टोटल मैट्रिक्स कितना है टू थ्री फोर जीरो, और ये मैट्रिक्स जब इक्वल के उधर लेकर आएंगे तो माइनस का हो जाएगा, तो छः बटे में पाँच, उनतालीस बटे में पाँच, बयालीस बटे में पाँच और माइनस का छः। अब इसी को क्या करना है आपको माइनस कराना है, तो देखो टू एक्स तो इधर है, लिख लो टू एक्स अभी लिख लो, दो में से माइनस का छः बटे में पाँच जाएगा, दो माइनस का छः बटे में पाँच, तो पाँच दुनाई दस, दस में से छः जाए कितना आएगा चार बटे में पाँच, ठीक है, यही होगा। यहाँ पर देखना तीन माइनस का उनतालीस बटे में पाँच, तो पाँच त्याई पंद्रह, पंद्रह माइनस उनतालीस बटे में पाँच कितना हो जाएगा मेरे भाई पंद्रह, ठीक है, पंद्रह दुनाई तीस, तो पंद्रह पाँच बीस चार चौबीस, तो माइनस का twenty four by five, twenty four by five, तो माइनस का हो जाएगा ट्वेंटी फोर बाई फाइव। यहाँ पर आना चार माइनस का बयालीस बटे में पाँच, तो पाँच चौके बीस माइनस बयालीस बटे में पाँच, तो कितना आ जाएगा माइनस का बाईस बटे में पाँच, ठीक है। यहाँ पर आना जीरो माइनस माइनस सिक्स कितना हो जाएगा प्लस का सिक्स, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा छः। लेकिन अब दिक्कत क्या है वो देखना, अभी उधर टू एक्स है, एक्स की वैल्यू फाइंड नहीं हुई है, ठीक है, अभी क्या है उधर टू एक्स है, तो एक्स जब एक्स की वैल्यू जब फाइंड करेंगे तो टू कितना आएगा डिवाइड में आएगा, टू डिवाइड में आएगा, ठीक है। तो जब टू डिवाइड में आएगा तो फोर बाई फाइव इंटू में वन बाई टू, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा दो बटे में पाँच, यहाँ पर कितना आ जाएगा माइनस का बारह बटे में पाँच, यहाँ से दो से डिवाइड होगा तो माइनस का ग्यारह बटे में पाँच होगा, और टू से सिक्स जब डिवाइड होगा तो थ्री आ जाएगा। तो मेरे भाई ये एक्स की वैल्यू हो गई और ये वाई की वैल्यू हो गई, ठीक है। तो आप इसे समझोगे कि ये क्वेश्चन थोड़ा कैलकुलेटिव टाइप का था, ठीक है। गलती आपको कहाँ नहीं करनी, यहाँ पर अगर यहाँ पर मल्टीप्लाई करा रहे हैं इसका कॉफिशिएंट से यहाँ और एक्स के कॉफिशिएंट से यहाँ, तो मैट्रिक्स में भी उसी के कॉफिशिएंट से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो इसको आप नोट डाउन करें। चलिए तो देखना है मेरे भाई, तो आज के लिए बस इतना ही रहेगा, ठीक है। सेवन क्वेश्चन हो गया, सेवन क्वेश्चन तक आपके हो गए। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे क्वेश्चन नंबर एट से, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है मेरे भाई। चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।